सो आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि Airtel DTH में किसी भी चैनल को कैसे आप ऐड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप किसी भी चैनल को ऐड किए हुए हैं तो उसको कैसे आप Remove कर सकते हैं, मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। और दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप Airtel DTH में आप किसी भी चैनल को मन चाहे चैनल को ऐड कर सकते हैं और दोस्तों जिस भी चैनल को आप Remove करना चाहते हैं किस तरह से Remove कर सकते हैं, मैं इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, Airtel Thanks application को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद दोस्तों ऊपर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई देता है, तो सिंपल सा प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाता है माई सर्विस का, तो सिंपल सा आपको माई सर्विस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों माई सर्विस के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहीं पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है एयरटेल ब्लैक का। एयरटेल ब्लैक के नीचे में आप देख सकते हैं थ्री एक्टिव कनेक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देता है। तो सिंपल से आपको करना क्या होगा, थ्री एक्टिव कनेक्शन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, या फिर दोस्तों एयरटेल ब्लैक के ये ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो वही आपको इंटरफेस आएगा। तो आपको करना क्या होगा, एयरटेल ब्लैक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो भी प्लान होगा डीटीएच में, Airtel DTH में जो भी आप प्लान लिए होंगे, कितने का आप प्लान लिए हुए हैं, वो दोस्तों यहाँ पे शो कर जाता है। आपको करना क्या होगा, नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका प्लान शो कर जाता है कि तीन सौ छियासठ चैनल आपने ऐड किया है। अगर दोस्तों आप जिसको Remove करना चाहते हैं या ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए करना क्या होगा, यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से आपको मॉडिफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे में एक मॉडिफाई का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपल से आपको मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे फैचिंग हो रहा है तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपका पूरा चैनल यहाँ पे शो कर जाता है। आप जो जो चैनल यहाँ पे सेलेक्ट किए होंगे वो सभी का यहाँ पे शो कर जाता है। जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पे स्पोर्ट का चैनल कुछ Remove करना चाहता हूँ और कुछ चैनल को मैं ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपने स्पोर्ट चैनल को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों स्पोर्ट चैनल ऊपर में आ चुका है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे स्पोर्ट का पूरा चैनल आ चुका है। अब दोस्तों जो भी चैनल मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया उसमें दोस्तों आपको ब्लू टिक यहाँ पे दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्लू टिक दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है दोस्तों कि मैंने ये चैनल सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। अब मान लीजिए इस चैनल को मैं Remove करना चाहता हूँ, हटाना चाहता हूँ, तो उसके लिए करना क्या होगा, जिस चैनल को हटाना चाहते हैं उसे ब्लू टिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे में आपको Remove का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपल से आपको Remove वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका चैनल दोस्तों Remove हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप Remove कर सकते हैं। जो भी चैनल आपका यहाँ पे सेलेक्ट है उसको इस तरह से Remove कर सकते हैं, केवल 10 सेकंड में Remove हो जाता है। जो भी चैनल आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया उसको कैसे Remove करना है वो दोस्तों मैं आपको बता दिया हूँ, केवल 10 सेकंड के अंदर आप Remove कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि किसी भी चैनल को आप ऐड करना चाहते हैं, अपने मन चाहे चैनल को आप ऐड करना चाहते हैं तो किस तरह से आप ऐड कर सकते हैं। उसके लिए करना क्या होगा, जो भी चैनल दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड करना है उसके ऊपर में जो सर्किल बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे, ब्लू टिक आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी चैनल आप ऐड करना चाहते हैं उस चैनल को सेलेक्ट करना है। तो जैसे कि मान लीजिए मैं इस चैनल को यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ तो इसके सर्किल के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और दोस्तों ये ब्लू टिक आ जाएगा। तो ब्लू टिक आने के बाद आपको करना क्या, नीचे में रिव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, रिव्यू वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक करना है। चैनल सेलेक्ट करने के बाद रिव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद उसे यहाँ पे रिव्यू दिखाया जाएगा। जो भी आपने चैनल यहाँ पे सेलेक्ट किया उसका दोस्तों कितना प्राइस है और दोस्तों जितना भी चैनल आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया उसका कितना प्लान बन चुका है, सभी चीज़ यहाँ पे शो कर जाता है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे भी फिर से आपको नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, रिव्यू चेंज का ऑप्शन ऊपर में दिखाई देगा और दोस्तों जो भी चैनल आप ऐड कर रहे हैं उसका यहाँ पे प्राइस शो कर जाता है। स्पोर्ट चैनल यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है और उसमें चैनल का नाम क्या है वो सभी चीज़ शो कर जाता है। कंफर्म के ऑप्शन पे आपको सिंपल से फिर से क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बोल रहा है प्लान अपडेटेड, यानी कि दोस्तों आपने जो भी चैनल यहाँ पे ऐड किया है उसका दोस्तों यहाँ पे प्लान ऐड हो चुका है और दोस्तों जो भी आपने चैनल यहाँ पे रिमूव किया था वो रिमूव भी हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप Airtel DTH में किसी भी चैनल को हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं
और किसी भी चैनल को आप जोड़ना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं तो इस तरह से आप ऐड भी कर सकते हैं।